Hey what's up guys, welcome back, once again ज़ुवी का सुरुवात में हमें गोटिया नाम का लड़का को देखते हैं लड़का को उसका माँ जो चड़ी से मारती से इसलिए मारती से कि वो मुन्नी नाम का लड़की से साधी करने मांगता है जो उमर में 7 साल बढ़ी रहती है और मुन्नी का कहीं और साधी होने वाला रहता है गोटिया जो इसका हस्बेंट को जहर दे के मारने अकोसिस करता है इसलिए गोटिया का मा जो चड़ी से मारती है और इसका जो पंडिस का पाथ जाके मुन्डन करवा देती से जिस वजे से गोटिया जो काफी गुसा हो जाता ह राटने अपना वहीन को लेके चिटकबारी पहुण जाता है वह इसे पूष्टी से क्या कर रहे हो तो यह जो अपना वहीन का बली चढ़ाने जाता है और इसका वहीन अपना जान बचाने का लिए इसको धख्का दे देती आई जो नीचे जमिन में लड़के मर जाता है और इसका बात जो इसका घर वाला यहां पहुंचता है जो गोटिया को मरा हुआ देख के यहां रोने लगता है और यहां पर गोटिया का अंतिम संस्कार कर दिया जाता है और उसका अस्ति को जो वही पेड़कर नीचे दवा दि क्लिए यहां पर ही हुआ अपना माँ पम्मी और डादी का साथ रहता है और फेलधू। पीछे से वाज देती से जिसे बिटू डर जाता है और बिटू को कुछ हरर विजन आने लगता है जिससे गाफी डरा हुआ रहता है और बेला आ की इस से हल चाल पूछती से और इसका बात जो बिट्टू और बिट्टू का मा उसका दादी गाउं जाने के लिए निकल जाती से और इस लोग सब मिलके गाउं पहुंच जाता है और इस लोग को लेने के लिए रुको आती से और इस लोग सब मिलके घर जाती से और फिर जो बिट्टू और रुको जो बीच पे इसकोड़ी में घुमने जाता है तो सामने इसको जो चिटुक बाड़ी दिखता है जिसको देख के जो बिट्टू को दिल में जो अजीब तरीका खयाल आने लगता है और बिट्टू यहाँ पर ही डर जाता है जिसको देख के रुको इसको घल ले आती है और बिट्टू का चाचा अपना मा को बोलता है चिटुग बाली बेच देने के लिए कागज में सैं कर देने के लिए मगर इसका मा बोलती है कि चिटुक बाड़ी ने बेचने के लिए वहाँ सैतानी सकती है इसब सुनने का बाद बिट्टु यहाँ से अपना स्कूडी में बैट के चिटुक बाड़ी का तरफ चल जाता है बिट्टु का दादी जो पूराना कमरे में आती है पेटी खोल के चिटुक बाड़ी पहुच जाती है और यहां आने का बाद बोलती है पेड़को के बिट्टु को कहा चुपा के रखो बाहर निकाल तो यहाँ पर हमें पहली बार जो मुझिया को दिखाया जाता पेड़ का उपर रहता है जो देखने में काफी डेंजर रहता है उसका बड़ा बड़ा दोड़ो आँख रहता है और हमें यहाँ पता चलता है दादी जो वही गोटिया का बहिन रहती है जिसका बली चड़ाने क लिए लेके आता है और यहां दादी उसको बोलती है कि मेरा बिट्टू को छोड़ने का लिए मगर ही मुझिया उसको ने छोड़ने मांगता है और दादी यहां अपना चड़ी से पेड़ से मारती है और दादी जो बार बार पेड़ में मारती है जिस वज़र से मुझिया जो बिटू का पीड में अपना पंजा मार देता है जिसका वजह से बिटू का पीड में पंजा का निसान बन जाता है और जंगल से दाधी और बिट्ट्ब बहार आ जाती से तो अतनाई में जो बिट्ट्ब को कुछ होने लगता है पीड में जो अजीब तरीका का आग निकलने लगता है और दाधी का जो पीछे जाके गरदन टोड़ के दाधी को मार देता है और यहां पर ही बिट्टू भी होस हो जाता है जब इसको होस आता है तो यह हस्पताल में रहता है और अगला सिंग में इसका दादी का अंतिम संस्कार होता है यहां पर ही बिट्टू का चाचा जो इलोक दोनों मा बेटा को ताना मारने लगता है जो सून के बिट्टू का मा क खाफी गरम हो जाती है बिटू को लेकर जहर आने लगती है और बसमें जो बिटू का पीट में तकलिफ में और मुंजीया जो बिटू का साथ उसका घर में आ जाता है दीन बर तो असाम होते साथ बिट्टू का अंदर से मुझिया निकलता है और यहां पर ही मुझिया इसको बोलता है कि मुझिया को ढूनने के लिए उससे हम साधी करेंगे और बिट्टू को खुब मारता है डेली मारता है जिसे बिट्टू जो काफी परिसान हो जाता है मुझिया बिट्टू को धमकी देता है तुम मुन्णी को जली नए ढूनेगो तो हम मां को मार देंगे रात रात भर मुझया को अपना पीट में बैढ़ागे गली-गली में मुन्णी को धुनन yay लगता है तो यहां बिटू अपना फिरेन को सब बात बताने लगता है है से जो जो हथसा इसका साथ होता है और जब रात हो चुका था तो यहां पर ही बिट्टू और हैरी संग में बैड़ा वह रहता है और यहां पर मुझिया बापस आ जाता है बिट्टू को डराने के लिए और यहां हैरी को जो मुझिया नहीं दीखता है मुझिया को वही एक सकेगा जो सका बिलेट लाइंड से रहेगा मगर यह एक हैरी को ऐसास हो जाता है यह कोई ना कोई है और यहां पर लुक दोनों काफी डर जाता है और बिट्टू बोलता है कि मुझनी जरूर मेरा गाउं से होगी एजली से इन अपना बहीं रुको को फोन लगाता है गाउ से मिलने कलिए करने मांगता है बुरी और देख पलड जाता है मुझे मुञ् Lab को सधिन करने क्या है तो बेली से बात करने लगता है निकलता है और यह पर जा बहाग जाता है ताकि मुन्जिया जो बेला को नुक्सान ने पहुंचाए और यहां पर हैरी बोलता है कि आपको मुन्नी मिल गई है तो आप मुन्नी से साधी करने के लिए तयार है बताईए कब करियेगा साधी तो यहां मुन्जिया आता है वो बोलता है कि मुनडी ने, यह चाहिए मुझे बेला से साधी करूंगा, बेला को ले के तुमें चिद्ग बाडी आना होगा बेला का बली चड़ा के उसे साधी करूंगा यह बोल के मुझिया चल जाता है और यह बात सुनके लोग दोनों का हो सुड़ जाता है कि अब जो बेला का जान खतरा में इस समझ्जिया कैसी सही होगा तो हैरी बिट्टु को लेके एक आदमी का पास आता है जो भूत पिरेज सादी का लीए पीड़ का पास बुलाँ और मुंजिया को साधी का लिए बखली का पास बुला गया है और जैसे मुंजिया बखली का अन्दर जागा तूम ज выпली को मारो न, मुझिया खतम हो जागा और इलोग दोनों का साथ देने के लिए एलवेश भी तयार हो जाता है। यह लोग दोनों जो बेला को मना के गाउं में ले आता है सुडिंग करने का बहाना। और यहां पर हम बिट्टू और हैरी को देखते हैं मुंज्या को समझाता है कि अभी अभी हम तुम्हारा साधी बेला से ने करवा सकतै और यहां पर तुमको सबर रखना पड़ेगा और यहां पर रूक को आ जाती है और उविन जो मुझा को देख लेती है, इसलिये देख लेती है के दोनों जो एकी बेलट लैंस यह है, और फिर बिटू रुको को बताता है के मुझा जो बेला से साधी करने मांग रहा है, और हमें जो सब समान जो एक ख़ता करना पड़ेगा जली से, और यहाँ पर ही लोग जंगल में लेके आ जाता है वही पेल का पास और LV जो फोन से उसको गाइट करता है कि रिच्वर कैसे करना है पहले तुम आँग जलाओ और बिट्टू का खोन से जो बकली का चेहरा में जेट का निसान बनाना ताकि मुझिया जो बकली का अंदर आ ज जाता है तो अतनही में यहाँ पर ही बेला आ जाती है जो सराब का नसा में रहती है और यहाँ पर नाशने लगती है और बकली को उठा लेती है और अपना चेहरा में भी निसान बना लेती है जिसका वज़े से यहाँ पर इलोग तीनों का आत्मा ट्रांसफर हो जाता है बे बेला का आत्मा जो बकली का अंदर है बकली को लेकि यहां से भाग जाता है और एलवेस बोलता है कि वह बकली को अपना पास रखना मैं अभी आ रहा हूं आजी सब को सही कर दूंगा और रास्ता में जो इलोक को बिट्टू का चाचा दीखता है उजो इलोक से बकली छिनके लेके चल जाता है और यहां को सब घर आ जाता है बिट्टू जो अफने माहं को चल जाता है बकली प्रफिर के लिए रूख जाती है लोग सब मिलके बकली दूनने लगता है और बिट्टू अपना चाचा को पाच जाता है तो इस बताता है कि बकली को जबा करके खा लिए लेकिन दुसरा तरफ जो है हैरी को जंगल में वही बकली दिख जाता है बेला बेला चिलाते वे वह पकड़ लेता है और यहां पर ही जो काफी देर हो जाता है लोग सब मिलके जो है इसका चाचा को बांद देता पेड़ से और अलवेज जो उसी का खून से उसका चैरा पे जो जेट का निसान बना देता है और अतनहीं में जो बिट्टू का फिरेंट बकली को लेके आ जाता है और यहां पर ही अलवेज देखता है कि तीनों का चैरा में एकी निसान है और तीनों का आत्मा जो एक दूसरे में ट्रांसफर हो जाता है बेला का आत्मा बकली से निकल के बेला का बाड़ी का अंदर चल जाता है और मुझिया यहां पर ही सब को मारने लगता है बिट्ट देती है जाके मुझिया से लड़ने का लिए और यहां बिट्टू जो वही छड़ी लेके मुझिया का पास आता है और यहां पर ही मुझिया जो बेला का बली चड़ाने जाता है तो यहां बिट्टू आके छड़ी चड़ी उसका पीड में मारता है और उसका पीड में जेट क निसान बना देता है और अपना खून से जो पेल में बिन वही निसान बना देता है जिसे यहां पर ही मुझिया का आत्मा जो बिट्टू का चाचाय सक अंदर से निकल के जो पेल का अंदर चल जाता है तो अतना ही में जो पेल का अंदर से मुझिया निकलता है पेल को चिलते और पूरा पेड़ को अपना काबू में कल लेता है और पेड़ से लोग wallet को को मारने लगता है और यहां पर आप इप यहीं पर ही खतम हो जाता है रींदा को मुझे कमेंट जरूर को लाइक कर दे जाएगा वीडियो को दबा के all में कर दीजिए ताकि आपको नए वीडियो को नोडिक्टिसन डिर्क मिल जाए तो गाइस पूरा वीडियो देखने के लिए दिल से ठांक्स और वाचिंग